Hello friends, welcome to our channel share market solution 24 into seven में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज जिस शेयर के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, देखिए वो शेयर है आपका BSE Ltd का और दूसरा जो शेयर है वो है CDSL का। इन दो शेयरों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और इसके बारे में क्या डिस्कस करेंगे वो हम लोग पहले तो हम लोग टेक्निकल चार्ट को देखने की कोशिश करेंगे कि टेक्निकल चार्ट पे कल के ट्रेडिंग सेशन में और लास्ट जो ट्रेडिंग सेशन रहा है कहाँ पे अपॉर्चुनिटी थी आपको इसको खरीदने की और कहाँ पे इसको सेल करने की अपॉर्चुनिटी बनेगी, ये सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। और before going to discuss all this things, मैं चाहूँगा जो लोग नए हैं इस चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेशन तो आपको टाइम पे मिल जाए और आप इसका फ़ायदा उठा सकें और मुझे मोटिवेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं सबसे पहले तो इसके चाल को। तो यहाँ पे हम लोग देखने की कोशिश करें दोस्तों, तो यदि एक साल के यानी लास्ट ईयर के यानी 21 के मार्च में देखा जाए तो वहाँ पे 579 के प्राइस पे ये जो है ट्रेड कर रहा था और वहाँ से देखा जाए तो एक जो लेवल था ये ये लेवल जो है अप्रैल तक यानी दो महीने तक ये लेवल पे यानी 500 या 600 के आसपास जो है इसने जो है ट्रेड किया था और उसके बाद जो है एक उछाल आया था। तो देखिए मई में, तो मई के बाद जो है आप देखिए इसमें जो है 900 के साढ़े नौ सौ का जो है हाई लगा था मई में, उसमें जो है कॉन्सोलिडेशन किया और फिर ये जो लेवल जो है टूटा था जुलाई में, तो यहाँ से देखा जाए तो मई जून जुलाई यानी तीसरे महीने में इस लेवल को इसने तोड़ा था और फिर एक हाई लगाया था आपको देखा जाए तो जुलाई में। और इसी समय CDSL को भी देखा जाए तो यहाँ पे CDSL ने भी हाई लगाया था 19 जुलाई तक और वहाँ पे वहाँ यहाँ से देखा जाए तो जुलाई के बाद जो है फिर एक लेवल जो है इसमें निचला लेवल देखने को मिला था, वो लेवल मिला था 1024 का आपको सितंबर में, अगस्त में। और ये जो लेवल था देखो दोस्तों, यहाँ पे क्या हो रहा था, कंसोलिडेशन हो रहा था और यहीं पे जो लेवल था आपको यदि यहाँ पे देखिए मैं क्या कहता हूँ, यदि मैं इसलिए इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि आप जब भी इस किसी भी शेयर में यदि आप पोजीशन बनाते हैं और शॉर्ट टर्म के लिए बनाते हैं तो आपको क्या करना चाहिए वो चीज़ें एक बार ध्यान देकर सुन लीजिए, हमेशा काम आएगा। यहाँ पे क्या हो रहा है, लगातार जो है आपका क्या हो रहा है, ऊपर के लेवल देखने को मिल रहे हैं। और जब आप यहाँ पे देखिए जब आ रहे हैं आप 1331 का लेवल और यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि ये जो लेवल था रेड कैंडल बना था, तो यहीं पे आपको क्या होना था, कॉशियस होना था। और यहीं पे आसपास जो है यदि सपोज करो आपका यहाँ पे 1328 का क्लोजिंग था तो आप मान के चलिए कि 1300 का लेवल जो होगा वो क्या होगा, क्रूशियल लेवल होगा। और यहाँ पे आपको क्या करना था, स्टॉप लॉस लगाना था। और यहाँ पे जब स्टॉप लॉस टूटता है तो आपको नीचे के लेवल पे फिर जो है आप कहीं ना कहीं या तो ये जो कैंडल बना है जहाँ पे ब्रेकआउट मिला है इसी को स्टॉप लॉस मान के, या ये होगा आपका एक्युमुलेशन जोन जहाँ पे आप खरीदारी कर सकते हैं। और यहाँ से फिर जो है स्टॉप लॉस जो है, जैसे यहाँ पे जो ये जो लेवल था ये होता आपका स्टॉप लॉस और इसी के आसपास आप खरीदारी करते हैं।
इस लेवल पे खरीदारी करते हैं और इस बीच में खरीदारी करते हैं तो स्टॉप लॉस जो है बहुत नीचे आता है। और फिर यहाँ से देखिए ये शेयर जो है फिर कंसोलिडेशन किया और काफ़ी समय तक तो देखा जाए तो ये लेवल जो है आपका टूटा था बारह सौ पचहत्तर यहाँ पे देखा जाए तो सितंबर में एक हाई लगा था और यहाँ पे ब्रेकआउट दिया था तेरह सौ उनसठ पे जो है हाई लेवल क्लोजिंग दिया था। और फिर देखिए इसने जो है यहाँ पे क्या किया था, आपका एक ग्रीन कैंडल बना था और फिर रेड कैंडल जब इसमें बना तो आपको यहाँ पे आपको पोजीशन काटने देना चाहिए था। और फिर कब पोजीशन बनाते हैं, फ्रेश पोजीशन तब बनाते जब ये फिर ऊपर के लेवल पे इसने क्लोजिंग देता। फिर यहाँ देखिए चूंकि यहाँ पे देखिए हाई लगा था तो यही जो लेवल था एक्युमुलेशन का जोन था और स्टॉप लॉस यहीं पे बनता। और एक्युमुलेशन जोन कहाँ बनता, वो बनता आपका तेरह सौ अड़तीस के आसपास। तो देखिए इसी लेवल पे फिर आप खरीदारी करते तो आपको एक प्राइस मिलता और इसके ऊपर देखिए इसने क्लोजिंग दे दिया तो ट्रेल करते हुए जाते हैं। <clears throat> और ये जो ब्रेकआउट दिया है कहीं ना कहीं यही ब्रेकआउट जो होगा आपका हमेशा जो है एक्युमुलेशन जोन होगा और उसके नीचे के लेवल पे जहां पे मैक्सिमम टाइम इसने कंसोलिडेशन किया है वो आपका क्या होगा, स्टॉप लॉस होगा। और इस तरह से देखिए आप यदि ट्रेड करते हो तो हमेशा जो है फायदा होता है। और यहाँ पर देखिए ये लेवल जो होगा क्या होगा, आपको देखना होगा इसके ऊपर क्लोजिंग देता है, देखिए इसके ऊपर क्लोजिंग दिया और फिर यहाँ से देखिए अच्छा खासा जो है इसमें जंप देखने को मिला, उन्नीस सौ का लेवल देखने को मिला। और फिर देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, रेड कैंडल, तो यहाँ पे क्या करते हैं आप निकल जाते और फिर जो है कहाँ पे पोजीशन बनाने की कोशिश करते हैं यहाँ पे। लेकिन अब दो चीज़ें होती हैं, या तो इसको ऊपर पोजीशन बनाएंगे तो देखिए यहाँ पे क्लोजिंग जो है एक हाईएस्ट क्लोजिंग मिली तो यहाँ पे आप चांस लेते तो फिर देखिए आपको एक जो है चार पाँच दिनों में फिर तेईस सौ सड़सठ का भी लेवल देखने को मिला था। और लगातार इन सारे पोजीशन पे मैंने जो है वीडियो बनाया है और आपको आगाह करते रहा है। यदि आप एक भी वीडियो देखेंगे तो सारी चीज़ें जो है आपको क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पे देखिए इस लेवल से देखा जाए तो यहाँ से फिर इसने रेड कैंडल बनाया था और यहीं पे मैंने कहा ना यहाँ पे क्या है क्लोजिंग उन्नीस सौ दो रुपये का और एक जो लेवल था आपका लो लेवल क्या था, ये था आपका अट्ठारह सौ अट्ठाईस रुपये का। देखिए कहीं ना कहीं अट्ठारह सौ अट्ठाईस पे इसने सपोर्ट लिया था, इसके ऊपर क्लोजिंग दिया था। और फिर देखिए ये जो लेवल था ये आपका क्या होगा, पहला रेजिस्टेंस लेवल बन के निकलता है और पहला रेजिस्टेंस लेवल पार करता है तो यही आपका सपोर्ट लेवल भी होता है। और देखिए यही सपोर्ट लेवल यहाँ पे तोड़ने की कोशिश किया था और ये देखिए आपको अट्ठारह सौ अट्ठाईस के आसपास मैंने कहा ये जो लेवल होगा आपका यही लेवल जो है एक्युमुलेशन का जोन होगा। और यदि आपने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इस चीज़ को आप देखते तो यहाँ पे एक्युमुलेट करते तो आपको इंट्राडे में ही इसको फ़ायदा आपको मिल जाता है। और यही बात कर ले तो इसमें क्या आप हाई लग सकता है, देखिए नेक्स्ट आपका टारगेट जो है इक्कीस सौ चौंसठ का होगा, जहाँ पे आपको यदि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन पे आप ये पोजीशन बनाते हैं तो एक लेवल जो होगा बीस सौ तिहत्तर का, जो कि आपका टारगेट होगा, नेक्स्ट टारगेट होगा बीस सौ सत्तर, बीस सौ साठ के आसपास, दो हज़ार साठ के आसपास, और उसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो फिर नेक्स्ट टारगेट जो है आपका इक्कीस सौ इकहत्तर सत्तर का होगा और इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो फिर आपको जो है इसमें जो मिलेंगे वो तेईस सौ इक्कीस रुपये का जो है आप यहाँ पे टारगेट लेके चलते हैं। तो ये सारे टारगेट थे जो आपको लेके चलना है और इसी तरह से आप इसमें जो है पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों को एक बार वेरीफाई जरूर कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट हमारा होता है, अब इसके बाद यदि यहाँ से निकलता है, देखिए इसमें जो है यहाँ से निकलता है तो फिर आगे के टारगेट मैं फिर बताऊंगा, लेकिन इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। अब नेक्स्ट बताता हूँ अब देखा जाए तो CDSL की बात किया जाए, CDSL में क्या है तो यहाँ पे एक साल का यदि देखा जाए तो मार्च में ये जो है ये भी जो है पाँच सौ छियासी के आसपास ये ट्रेड कर रहा था। और वहाँ से देखा जाए तो पीछे के लेवल देखा जाए तो यदि फरवरी में देखा जाए तो फरवरी में एक लेवल था चार सौ छियासी रुपये का और वहाँ से ये अच्छा खासा गेन कर चुका है। देखा जाए तो थ्री टाइम्स का आपको गेन यहाँ पे दिया है इसने। अब बात कर ले दोस्तों <clears throat> इसमें और क्या किया जा सकता है, तो देखिए यहाँ पे जो है चीज़ें जो हैं आपको क्या करना है, तो यहाँ पे जो जिस लेवल पे अभी ट्रेड कर रहा है तो उस लेवल को हम लोग देखें तो यहाँ पे जैसा कि आपका बीएसई में बना था वही चीज़ें जो है यहाँ भी रिपीट हुई थी। और देखा जाए तो ये जो लेवल है मार्च से देखा जाए तो लगातार एक अप ट्रेंड में देखने को मिला था और फिर एक कंसोलिडेशन जो है मई के बाद देखने को मिला था। और फिर ये कंसोलिडेशन जब देखा जाए तो आपका एक हज़ार सत्ताईस का लेवल जब इसने जो है यहाँ पे तोड़ने की कोशिश किया, यहाँ पे आप देखिए तो हज़ार चौवन के ऊपर निकला, तो यहाँ पे एक पोजीशन बनाया जा सकता था। और ये देखा जाए तो एक हाई बनाया था पंद्रह सौ अस्सी के आसपास का और वहाँ पे इसने रेजिस्टेंस लिया। और देखिए फिर यहाँ पे क्या हो रहा है, रेड कैंडल बन रहा है, तो आपको यहाँ पे क्या करना था, पोजीशन काट देना था और इंतजार करते हैं कि यहाँ पे यानी पंद्रह सौ छत्तीस के ऊपर का क्लोजिंग देता तो फिर एक चांस बनाते और अपना स्टॉप लॉस कहाँ रखते, ये जो रेड कैंडल है आपका चौदह सौ इक्यासी का, ये आपका स्टॉप लॉस होता और यहाँ पे बनते तो फिर ठीक होता। और नहीं तो ये लेवल यदि टूट जाता है, आप निकल जाते हैं तो आप वेट करेंगे ऊपर के लेवल का, और यदि नहीं तो नहीं आता है तो फिर मैंने कहा है जैसे कि ये वाला बिग कैंडल बना था, ये वाला देखिए एक लो कैंडल बना था आपका हज़ार पचासी यानी ग्यारह सौ के लेवल का, तो देखिए या तो इसको और एक्युमुलेशन जोन कहाँ से होता है, एक्युमुलेशन जोन देखिए बारह सौ पचास से आपका शुरू हो जाता और एक स्टॉप लॉस कहाँ पे होता, इसी के लेवल के आसपास यानी हज़ार चौवन के आसपास होता और इस लेवल पे आप एक्युमुलेट करते तो फिर से देखिए यहाँ पे एक्युमुलेशन के बाद जो है आपको फिर से ये जो लेवल था, चूंकि यहाँ पे एक बार इसने उछाल लिया था, देखिए यहाँ पे इसने सपोर्ट लेने की कोशिश की थी, ऊपर के लेवल पे गया था लेकिन नहीं टिका था, तो ये लेवल कहीं ना कहीं आपका क्या होता है, रेजिस्टेंस होता है, यही आपका टारगेट वैल्यू होता है। देखिए टारगेट कई बार इसने जो है इसी लेवल पे आपका जो है कॉन्सोलिडेट इसने जो है छुआ है और फिर नीचे के लेवल और इस लेवल को यानी ये जो लेवल है बारह सौ चौरानवे तेरह सौ के आसपास ये यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, तो यही सपोर्ट लेवल के आसपास आप खरीदारी करके और रेजिस्टेंस लेवल पे आप निकल सकते थे, यानी तेरह सौ से चौदह सौ के बीच का आप वैल्यू जो है रख सकते थे। और बात कर ले यहाँ पर लॉन्ग टर्म की, तो देखिए बीएसई और CDSL लॉन्ग टर्म में देखिए CDSL की बात करें तो मोनोपोली स्टॉक है, जिसमें जो है जो डीमेट अकाउंट खुलेंगे आगे आने वाले समय में और अच्छा होगा, ये चीज़ें मान लीजिए, क्योंकि लोगों का रुझान जो है जब SHARE MARKET की तरफ जाएगा, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट होगा तो डीमेट अकाउंट खोलना होगा, तो वहां पे CDSL जो है आने वाले समय में जो पेनिट्रेशन है इंडिया में वो बहुत कम है एज कंपेयर टू आपका डेवलप्ड नेशन। यदि अमेरिका की बात करें या यूके की बात करें या कोई भी डेवलप्ड अमेरिका की ही बात कर लेते हैं तो वहां से बहुत ही कम पेनिट्रेशन अभी इंडिया में है। यदि वो चीज़ें जागरूकता आती है तो यहाँ पे CDSL आने वाले समय में और भी अच्छा आपको वैल्यू रिटर्न दे सकता है। ये चीज़ें हैं लॉन्ग टर्म में बहुत पॉजिटिव है। अब बात कर लेते हैं, ये जो लेवल था आपका देखते दोस्तों चौदह सौ सत्ताईस का, तो यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा था और यही देखिए चौदह सौ सत्ताईस पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ये लेवल जो था, आप जब भी इसको अपॉर्चुनिटी मिलती तो आप देखिए गिरावट में अपॉर्चुनिटी इन्हीं सब लेवल पे आपको जब मिल रहा है तो यहाँ पे चांस लेते और स्टॉप लॉस कहाँ रखते, आपका स्टॉप लॉस जो है तेरह सौ के आसपास होता है, चौदह सौ के आसपास आपको खरीदारी करना होता है या इसी लेवल के आसपास आप एक्यूमुलेशन रखते, आप शुरू कहाँ से कर देते, जो कि आपका ये जो लेवल था यहाँ पर कंसोलिडेशन किया था यहीं से आपको खरीदना शुरू करना, चौदह सौ बहत्तर के नीचे जो है आप खरीदना शुरू करते। तो आपको अब बता दें यहाँ से टारगेट क्या मिल सकता है, तो देखिए यहाँ से टारगेट जो है आपको जो मिल सकता है, नेक्स्ट टारगेट जो है यहाँ पे आपको ये वाला जो लेवल है पहला जो है आपको पंद्रह सौ तिरासी का जो होगा वो एक हर्डल होगा। यदि पंद्रह सौ तिरासी निकलता है, पंद्रह सौ तिरासी क्यों बोल रहा हूँ, देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ये देखिए पंद्रह सौ तिरासी के आसपास काफ़ी जो है यहाँ पे रेजिस्टेंस, यहाँ पे भी रेजिस्टेंस लेने की कोशिश किया था और यहाँ पे भी रेजिस्टेंस मिला था। और बात कर ले कमोबेश इसी लेवल के आसपास यहाँ पे भी रजिस्ट्रेशन देखने, रेजिस्टेंस रेजिस्ट, रेजिस्टेंस देखने को मिला था, सॉरी रेजिस्टेंस देखने को मिला था। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस जो है ये जो है लेवल आपका एक लेवल होगा जहाँ पे यदि आपने खरीद रखा है तो यहाँ पे एक बार पोजीशन को देखिएगा और सोलह सौ के ऊपर निकलने दीजिएगा। यदि सोलह सौ के ऊपर निकलता है तो then आपका नेक्स्ट टारगेट जो है वो होता है सोलह सौ पचास का, और सोलह सौ पचास पर निकल के इसको क्लोजिंग जो है ऊपर के लेवल पर देने दीजिएगा, यानी सोलह सौ पचास या साठ सत्तर के ऊपर यदि क्लोजिंग करता है तो यहाँ पे आप खरीदारी कर सकते हैं, या सत्रह सौ के लेवल के ऊपर निकलता है तो खरीदारी कर सकते हैं। ने, ये, ये चीज़ें जो है आपको हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें कैसी लगी ये मुझे बताइएगा, और कोई भी चीज़ की, अ, पोजीशन बनाइएगा, अपना रिसर्च जरूर कीजिएगा या अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के ही कोई काम कीजिएगा। मेरे कहने या किसी और के कहने पे काम नहीं करना चाहिए, अपना वैल्यू एडिशन जरूर करना चाहिए, तभी आप सीख पाएंगे और फायदा मिल पाएगा आपको। तो ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे बताइएगा, और अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।